अद्वार दोस्तो आप देख रहे हैं नीरज कुमार प्राइम जहां पर में बताऊंगा कुछ बेजिक मुजिक थेयरी और कुछ बेजिक सिंगिन टुतोरियल जिसमें इंडिन क्लासिक और वेस्टन क्लासिक तोनों अलग अलग दिनों में या सीजन में देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ बताऊँगा कुछ interesting news, facts और figure, जाहिर है वो भी music के बारे में ही होगा, मैं हूँ निरज कुमार, तो किस बात की देरी, शुरू करते हैं। अलो दोस्तो, आज मैं आपको सिखाने जारू एक आसान तरीका जो मैंने ढून निकाला है सारे गामा पधनिसा या डोरे मिफा सोला टीडो को खोजने का, जो कि आप दुनिया के किसी भी harmonium grand piano electronic keyboard में उनके key pattern को follow करके बजा सकते हैं। जैसे कि इन सभी instrument के key pattern सेमी होते हैं, इसके बाद आपको ना किसी से पूछने की जरूवत है और ना ही confuse होने की जरूवत है। यह सबसे अच्छा और आसान method है मेरे जानकारी के हिसाब से। पर शुरू में थोड़ा समझने में महनत लग सकता है। मैंने किसी को भी अभी तक यह method इंटरनेट भी यूज करते हुए यह बताते हुए नहीं देखा है। यह वो पारंपरिक तरीका नहीं है जो कि आपको इंस्टिटूट यह class में सिखाया जाता है। पर हाँ यह आसान तरीका है। अगर आप इसे 10 मिनट के लिए ध्यान देते हैं तो आप सारे गमा पाधनीसा और दोर्वे मिफा 16 टीडियो को किसी भी की से धून के बजा सकते हैं। मेरी बात पर उश्रास नहीं होता तो खुद ही आप चेक कर लीजिए आपको जादा बोर ना करके चलिए इस मेथड़ पे चलते हैं। में रखनी है 606 पहला तीसरा पांचवा चट्टा जवाब का 606 का पैटन कंप्लीट हो जाता है जो कि है 1234560 123456 तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि नंबर दो ग्रूप में डिवाइड है 66 के तो इसके अंदर जो दूसरे ग्रूप का 6 नंबर है वो फिर से 1 हो जाता है एक बार आपने कंप्लीट कर लिया साइकल तो यानि कि 1234560 123456 यहां पर यह जो छटा नंबर आया जैसे कंप्लीट हो गया तो आगे अगर आपको कंटीन्यू बजाना है तो यह 6 नंबर एज़ वन हो जाता है आगे के ओक्टेव के लिए जब मैं बताऊंगा तो आपको 6 तो मुझे लगता है कि आप 3rd point भी समझ गए होंगे इस डाइग्राम को देखकर आप देख सकते हैं इसके अंदर जो 2nd group का 6 की है वो 1st हो जाता है यदि आप सेम स्केल में सा से सा बजाना चाते हैं आगे अब पहले डाइग्राम में उनके स्वरों का पैटन देखिए सार आप देख सकते हैं जो दूसरा पॉइंट 1,2,3,4,5,6 का जो मैंने बताया था वो उजागर हो रहा है मैं चाहता हूँ जो नंबर आप देख रहे हैं इस समय नंबरों के नीचे जो स्वर दिये गए हैं आप उन्हें देखें जो पहला ग्रूप है पहला 3,5,6 वो सारे गम परधनिसा यह 16 टीडों और इस तरी के सम पूरे स्वर को प्राप्त करके सैकल कंप्लेट कर लेते हैं जो कि यह सारे गम परधनिसा यह डोरी मिफा 16 टीडों यदि आप आगे सेम स्किल में अगले वाले सब तक में बढ़ना चाहते हैं तो आपको 6 की जो 6 की है उसे पहले की कंसीडर करके सेम पैटर्न पॉलू करना है 606 का अब तक आपको सब समझ में आया होगा अगर नहीं तो चिंता की कोई जरूत नहीं है जब हम आगे 12 प्रशनों का हल करेंगे तो अंत में आपको समझ आही जाएगा जाहिसी बात है कि 12 प्रशनों के उत्तर में बताऊंगा प बजा सकते हैं अब किसी भी की में स्वर ढूने में सक्षम होंगे लेट्स बिगिन दे कोईशन में सफेद एक की से शुरू करूंगा और एक एक करके आगे बढ़ते जाऊंगा मेरा एक मिनम्र निवेदन है यदि आप सच में सीखना चाते हैं तो प्लीज पूरे वीडियो को देखें क्योंकि हर प्रेशन बिल्कुल नया रहेगा बेस्ट अफ लग तो शुरू करते हैं इस समय आप अपने सामने काले और सफेद की देख रहे हैं जिसमें मंदर सब्तक और तार सब्तक के पूरे की हैं जिनकी शुरुवात और अंद C3 से C4 और C4 से C5 तक है सफेद इस से हम एक काउंट करेंगे क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इसके बात इसरी की कौन सी हैं ये वाली है कौन सी 5 वी की है ये वाली है चटवी की है ये वाली है अच्छा 6-0-6 की साइकल में हमने पहले 6 की के ग्रूप को खतम कर दिया है अब आता है अगला की जिसे हम zero consider करेंगे तो इसे हम छोड़ देंगे या कह सकते हैं नहीं count करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी counting शुरू करेंगे अगले की से तो दूसरी बार भी हम सेम चीज़ करेंगे तो यह हमारा पहला की है अगर यह पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा होगा ये वाला कौन सा पाचवा की रहेगा ये वाला कौन सा छटवा की रहेगा ये वाला वाव हमने कर दिखाया बढ़िया है सारे गामा पधनी सा या डोरे मिकवा सोला टीडो और इसे सी मेजर स्केल के नाम से भी जाना जाता है और ये सुनने में कुछ ऐसा लगता है आशा करता हूँ आपको थोड़ा आइडिया आ गया रहेगा अब हम अपने अगली की की तरफ बढ़ेंगे आप आसानी से कह सकते हैं कि अगली की सफे देख के बाद काली एक है चलिए अगले प्रेशनी की तरफ बढ़ते हैं काली एक क्या मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब तक में काली एक कौन सी की है तो ये वाली की है काली एक इसे हम एक काउंट करेंगे क्या मुझे बता सकते हैं इसके बाद दीसरी की कौन सी है ये वाली कौन सी पांचवी की है ये वाली कौन सी छटवी की है ये वाली है अच्छा 6-06 की साइकल में हमने पहले 6 की के ग्रूप को खतम कर दिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे तो इसे हम छोड़ देंगे या कह सकते हैं नहीं काउंट करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे अगले की से तो दूसरी बार भी हम सेम चीज़ करेंगे तो यह हमारा पहला की है अगर यह पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा होगा ये वाला कौन सा पांचवा की रहेगा ये वाला कौन सा छटवा की रहेगा ये वाला वाउ फिर से हमने एक बार पुरा साइकल कंप्लेट कर लिया पढ़ियां ये है सारे गाम अपा धनीसा टोरे मिफा सॉलिट टी डाउं और इसे C-Sharp Major Scale के नाम से भी जाना जाता है और ये सुनने में कुछ ऐसा लगता है आशा करता हूँ कि आपको थोड़ा आइडिया हो गया रहेगा अब हम अपने अगले की की तरफ बढ़ेंगे आप आसानी से कह सकते हैं कि अगले की काली 1 के बाद सफे 2 है चलिए अगले प्रेशन की तरफ बढ़ते हैं सफे 2 क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब्तक में सफे 2 की कौन सी है ये वाली ये की सफे 2 है इसे हम एक काउंट करेंगे क्या मुझे बता सकते है, इस के बाद तिसरी की कौन सी है, ये वाली, कौन सी पाँचभी की है, ये वाली, जी सीड़ की है, ये वाली, अच्चा, 606 की साइकल में हमने पहले 6 की के गृूप को खतम कर दिया है, अब आता है अगला की जिसे हम zero consider करेंगे तो इसे हम छोड़ देंगे या कह सकते हैं नहीं count करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी counting शुरू करेंगे अगले की से तो दूसरी बार भी हम same चीज़ करेंगे तो यह हमारा पहला की है अगर यह पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा होगा ये वाला कौन सा पाचवा की रहेगा ये वाला कौन सा छटवा की रहेगा ये वाला वाओ और एक बार फिर से हमने जो है cycle complete कर लिया सारे गामा पाधनिसा दोरे मिफा सोला टीडो इसे पी मेजर Scale के नाम से भी जाना जाता है और ये सुनने में कुछ ऐसा लगता है ठीक है आशा करता हूँ कि आपको थोड़ा अब समझ में आने लगा होगा अब हम अपने अगली की कितर बढ़ेंगे आप आसानी से कह सकते हैं कि अगले की सफे 2 के बाद काली 2 है चलिए अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं काली 2 क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब तक में काली 2 कौन सी है तो ये वाली की है इसे हम एक count करेंगे क्या मुझे बता सकते हैं इसके बाद तीसरी की कौन सी है ये वाली कौन सी पाँचवी की है ये वाली कौन सी छटवी की है ये वाली अच्छा तो 606 की साइकल में हमने पहले 6K के ग्रूप को खतम कर लिया अब आती है अगले की की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे या अकाउंट नहीं करेंगे इसे छोडने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे अगले की से तो दूसरी बार भी सेम चीज रिपीट करेंगे तो ये हमारा पहला की है अगर ये हमारा पहला की है तो इस आप से तीसरा की कौन सा है ये वाला कौन सा 5 की है ये वाला कौन जा छेटवा की है ये वाला क्या बात है और इस जंग से हमने जो है साइकल कंप्लेट कर लिया ये है सारे गामा पादनीशा ये डोरी मिफा सोला टीडो इसे डी शार्प मेजर स्केल के नाम से भी जाना जाता है और ये सुनने में कुछ ऐसा लगता है ठीक है आशा करता हूँ अब ये चीज़े थोड़ी आसान होने लगी होंगी अब हम अपने अगली की की तरफ बढ़ेंगे अब आसानी से कह सकते हैं कि काली 2 के बाद जो अगली की है वो है सफेद 3 चलिए अगले प्रश्ण की तरफ बढ़ते हैं सफेद 3 क्या मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब्त में सफेद 3 की कौन सी है ये वाले की है इसे हम एक काउंट करेंगे क्या मुझे बता सकते हैं कि इसके बाद तीसरी की कौन सी है ये वाली कौन से पांचवी की है ये वाली कौन से छटवी की है ये वाली अच्छा 606 के साइकल में हमने पहले 6 की के ग्रूप को खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे ये काउंट नहीं करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे अगली की से तो दूसरी बार भी सेम चीज़ करेंगे तो ये हमारा पहला की अगर ये हमारा पहला की है तो इसके इसाब से तीसरा की कौन सा रहेगा ये वाला कौन सा पांचवा की रहेगा ये वाला कौन सा चट्टा की रहेगा ये वाला इस तरीके से हमने फिर से एक बार साइकल कम्प्लेट कल गिया क्या बात है सारे गामा पाधनीसा या डोरे मिल फासुला ठीटो इसे ये मेजर स्केल के नाम से भी जाना जाता है और ये सुने में कुछ ऐसा लगता है तीक है आशा करता हूँ कि अब आपको समझ में आ रहा होगा अब हम अपने अगली की की तरफ बढ़ेंगे अब आसानी से कह सकते हैं कि अगली की सफे 3 के बात सफे 4 है चल ये अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं सफे 4 की आप मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब तक में सफे 4 की कौन सी है तो ये वाली है सफे 4 इसे हम एक काउंट करेंगे तो आप मुझे बता सकते हैं अगर ये पहली की है तो तीसरी की कौन सी होगी ये वाली कौन सी पांचवी की होगी ये वाली कौन सी चटवी की होगी ये वाली अच्छा तो 6-0-6 के साइकल में हमें पहली 6 की का ग्रूप खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे ये काउंट नहीं करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे जुसरी बार भी सेम चीज़ करेंगे तो ये हमारा पहला की अगर ये पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा रहेगा ये वाला कौन सा पांचवा की रहेगा यह वाला कौन सा छट्टा की रहेगा यह वाला क्या बात हमने फिर से कर दिखाया सारे गामा पैधनी सा यह डोरे मिफा सोला ठीडों इसे एफ मेजर स्केल के नाम से भी जाना जाता है और यह सुनने में कुछ ऐसा लगता है आशा करता हूं कि आप फ्लो के साथ चल रहे होंगे अब अच्छा क्या मुझे बता सकते हैं कि सफे 4 के बाद काली 3 है चलिए अगले प्रश्णी की तरफ बढ़ते हैं काली तीन की मुझे लगता है कि अभी तक आपको आइडिया समझ में आ गया होगा कि पहला तीसरा पाँचवा छट्टा एक की छोड़के पहला तीसरा पाँचवा छट्टा और इसंग से आपकी साइकल कंप्लिट हो जाती है खुद को थोड़ा और टेस्ट करना चाहते हैं तो आप बाकी के कोशन के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं भरोसा करें थोड़ा अभ्यास और हो जाएगा तो आप और आसानी से किसी भी इंस्ट्रूमेंट में सारे गमापाद नहीं साथ ढूस सकते हैं चाहे वो पियानो हार्मोनी में उलेक्ट्रोनिक क्यों ना हो यदि आप बोर हो गए हैं तो वीडियो के लास पार्ट को मिस्मत करना मैंने वेस्टन क्लासिकल मेथड भी बताया है तो चलिए अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं काली तीन क्या मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब तक में काली तीन की कौन सी है ये वाली तो इससे हम एक काउंट करेंगे तो इसके बाद तीसरी की कौन सी रहेगी ये वाली पांचवी की कौन सी रहेगी ये वाली छटवी की कौन सी रहेगी ये वाली अच्छा तो 606 के साइकल में हमने पहली 6 की का ग्रूप खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे ये काउंट नहीं करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे दूसरी बार भी सेम चीज़ करेंगे तो ये हमारा पहला की अगर ये पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा रहेगा ये वाला कौन सा पांचवा की रहेगा यह वाला कौन सा छट्टा की रहेगा यह वाला वाव एक बाद फिर कंप्लिट कर दिया यह सारे गामा पाधनीसा या डोर मिफा 16 टीडो इससे F-sharp मेजर स्केल भी कहा जाता है और यह सुनने में कुछ ऐसा लगता है ठीक है आशा करता हूँ कि अब आप smoothly follow कर रहेंगे अगर हम अपने अगली की की तरफ देखेंगे आप आसानी से कह सकते हैं कि अगली की काली 3 के बाद सफेद 5 है चलिए अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं सफेद 5 क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस मंदर सब तक में हमसी चटवी कीव होगी है यह वाली अच्छा तो 606 के साइकल में हमने पहली 6 की का ग्रूप खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करेंगे यह काउंट नहीं करेंगे इस की को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे दूसरी करेंगे तो यह हमारा पहला की अगर यह पहला की है तो इसके साफसे 3 की कौणसा रहेगा इवाला कौसा पांचवा की रहेगा यह वाला कौन सा छट्टा की रहेगा इसलिए बीक ठागगा फिर से कर दिखाया अब हम अपने अगले की की तरफ बढ़ेंगे आप आसानी से कह सकते हैं ये अगले की सफेद पाँच के बाद काली चार है चलिए अगले प्रश्णी की तरफ बढ़ते हैं काली चार क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब्टक में काली चार कौन सी की है? ये वाले की है, इसे हम एक count करेंगे, क्या मुझे बता सकते हैं कि इसके बाद तीसरी की कौन सी है ये वाली, कौन सी पांचवी की है ये वाली, कौन सी छटवी की है ये वाली, अच्छा, 606 के cycle में हमने पहले 6 की के group को खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम zero consider करेंगे, ये count नहीं करेंगे इसकी को छोड़ने के बाद फिर से अपनी counting शुरू करेंगे अगली की से तो दूसरी बार भी same चीज़ करेंगे, तो ये हमारा पहला की अगर ये हमारा पहला कीए तो इसके सबसे तीसरा की कौन सा रहेगा ये वाला, कौन सा पांचवा की रहेगा ये वाला, कौन सा छटा की रहेगा ये वाला, इस तरीके से हमने फिर से एक बार cycle complete कल गिया सारे गामा पाधनी सा या डोरिमी फासुला ट्वीडो और इसे जी शार्प मेजर स्केल के नाम से भी जाना जाता है इनकी के कॉम्बिनेशन को और ये सुने में कुछ ऐसा लगता है आशा करता हूँ अब आप काफी अच्छे समझ रहे होंगे अब हम अपने अगले की की तरफ बढ़ेंगे अब आसानी से कह सकते हैं कि अगले की काली चार के बाद सफेज 6 है चलिए अगले प्रश्णी की तरफ बढ़ते हैं सफेज 6 की क्या मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब तक में सफेज 6 कौन सी की है ये वाली, इसे हम एक count करेंगे, जब मुझे बता सकते हैं अगर ये पहली किये तो तीसरी की कौन सी होगी ये वाली, कौन सी 5 की होगी, ये वाली, कौन सी 6 की होगी, ये वाली, अच्छा यह बाला कौनसा 5 वा की रहेगा यह बाला कौनसा 5 वा की रहेगा यह बाला हमने फिर से कर दिखाया सारे गांबा पैधनी सा यह 12 मिपा 16 ठीड़ो और उसे it valuable scale के नाम से भी जाना जाता है और यह सुनने में कुछ ऐसा लगता है अब हम अगली की की तरफ बढ़ेंगे, आप आसानी से बता सकते हैं सफ़ेड 6 के बाद next की जो है वो काली 5 है, चलिए अगले प्रशनी की तरफ बढ़ते हैं काली 5, काली 5 का आप मुझे बता सकते हैं कि मंदर सब्तक में काली 5 कौन सी की है? ये वाली, इसे हम एक काउंट करे कि आप मुझे बता सकते हैं अगर ये पहली किये तो तीसरी की कौन सी होगी ये वाली कौन सी पांचवी की होगी ये वाली कौन सी चटवी की होगी ये वाली अच्छा तो 606 के साइकल में हमने पहली 6 की का ग्रूप खतम कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम 0 कंसिडर करे इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी काउंटिंग शुरू करेंगे, दूसरी बार भी सेम चीज़ करेंगे, तो ये हमारा पहला की, अगर ये पहला की है तो इसके हिसाब से तीसरा की कौन सा रहेगा, ये वाला, कौन सा पाँचवा की रहेगा, ये वाला, कौन सा छट अब हम अगली की की तरफ बढ़ेंगे अब अभी करबेंगे अब आसानी से है क्या सकते हैं अगले की काली पांच के बाद सफेस Um Patrol चलिए अगले पृषणिकी तरफ पड़ते हैं सफेस साथे क्या आप मुझे बता सकते है कि मंदर सबें सफेस साथ की कौन सी है ये वाली इसे हम एक काौंट करेंगे चाहब मुझे बता सकते हैं अगर ये पहली किये तो तीसरी की कौन सी होगी ये वाली कौन सी पाँचवी की होगी ये वाली कौन सी छटवी की होगी ये वाली अच्छा तो six zero six के cycle में हमने पहली six की का group कर लिया है अब आता है अगला की जिसे हम zero consider करेंगे ये count नहीं करेंगे, इसकी को छोड़ने के बाद हम फिर से अपनी counting शुरू करेंगे, दूसरी बार भी same चीज़ करेंगे, तो ये हमारा पहला की, अगर ये पहला की है तो इसकी हिसाब से तीसरा की कौन सा रहेगा, ये वाला, कौन सा अब हम अगली की की तरफ बढ़ेंगे, अब आसानी से कह सकते हैं कि अगली की सफेज साथ के बाद सफेद एक है, चलिए अगले प्रश्ण की तरफ बढ़ते हैं सफेद एक की, और इस तरह से same sequence में हम फिर से पहुँच जाते हैं अगले सब्तक के, जो की है C major skill अब आप वीडियो को वाब इस से return प्ले कर सकते हैं और same pattern follow होगा, जो की C major से लेकि अभी तक follow हुआ है Same pattern यहाँ पर follow होगा, पहला तीसरा पांचवा चट्टा, फिर से एक छोड़ दे, पहला तीसरा पांचवा चट्टा और काम खतम हो गया दोस्तो इस method का plus point यह है कि अगर आप इसको उल्टा follow करेंगे, आपको स्वरो कोई श्रिंखला उल्टी मिलेंगी मेरा मतलब है चट्वा पांचवा तीसरा पहला, एक छोड़ दे, चट्वा पांचवा तीसरा पहला और आपको सानी धबम अगरेसा या डोटीला सोफामी रेडो मिल जाएगा जो इस मेथड को एकदम flawless बनाता है, तो अब आपको पता है कि कितना आसान है, पहला तिसरा पांचवा चट्वा चट्वा एक की छोड़ दे, पहला तिसरा पांचवा चट्वा चट्वा और बात खतम चलिए देखते हैं कि western classical में कैसा button follow होता है, western classical music में दो कीके अंतर के वीच को half step कहा जाता है, उधारन के तौर पर यदि आपको half step उपर या नीचे बजाने के लिए कहा जाता है, तो आप सामाने तोर से की नीचे या उपर बजाएं, उच जगह से जहां से आप कीक बजा र जिए उस जगह से जहां से आप बजा रहे हैं, जैसे diagram में दिखाया गया है, यह method किसी भी key पर कहीं पर भी apply कर सकते हैं, यह सिफ music की भाशा है, जैसा की diagram में दिखाया गया है कि इस method का हिसाब से यदि आप सारे गमा पदन इसा या दोरे मिफा 16 टीडो को पता लगाना चा आपको दोनों method पता है, आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने अच्छे से सीखा होगा, यदि आपके पास piano, harmonium, electronic keyboard नहीं है, तो आप फिर भी notation प्ले कर सकते हैं, और गाने का अभ्यास भी कर सकते हैं, और अपने गले की आवाज का range भी पता लग पहला ये दूसरा, दोस्तों आपके support के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थोड़ा subscriber बढ़ा हो या, दोस्तों ये भी उनलों के साथ शेर करें, जो music सीखना चाते हैं, पर अफोर्ट नहीं कर सकते हैं, या उनलों के साथ शेर कीजिए, जो music सीखना चाते हैं, बड़ उनका schedule इतना बीजी रहता है, job करते हैं, या क्यों और activity करते हैं, कि उनको time नहीं मिल पाता है, class attend करने के लिए, और share करते समय उन्हें भी यही बात कहिए, कि वो भी आगे इसी तरग्ये से share करें, अच्छा, तो मिलते हैं next video में, सारे जहां से अच्छा, हिंदुस्ता हमारा, बा कर दिए आगbbe जगे eşमारा, बागे बादये हैं, आगे इसी तर टुनमेरा और frågor, आगे हैं, कि वोगके अर खिस्वता हैं, इसी, तुनमेरा, खिस्वता हैं.